कोई खौ़म यहां पे कुछ नहीं है, यह इंसानियत की बात है, हमारे देश की बात है, हमारे हिंदुस्तान की बात है, महरबानीगर के तमाम लोग सब्सक्राइब लीजर, लीजर, लीजर लीजर नहीं है, महरबानीगर कान लीजर लीजर, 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 लीजर. कर दो कर दो दो कर दो आप लोग ये जो COVID-19 है ये जो वेरस फैल रहा है ये बहुत ही जान लेवा है खतरनाक है आप लोगों की हिफाज़त के लिए ये लोग पोलिस वाले अपनी फैमिलीज को छोड़के अपनी जान जोकम में डालके आपके लिए रिस्क लेके काम कर रहे मैं आपसे अदबन गुजारिश करता हूँ नौजवान बच्चों से तमाम लोगों से मेहरबानी करके साथ बज़े के बाएर बाद घर के बाएर मत निकलिए अगर बाद में कुछ भी हूँगा कि मैं जिमेदार नहीं हूँ ना कोई पोलिस से बंद ही जिमेदार है उन्हों किसी को भी नहीं पैचानते यहां देख रहे साथ में क्रीन ड्रेस में पुरे CRPF वाले यह ओ ठहरे वे मेरे को भी नहीं पैचानते उन लोगा अगर मैं फिरा मेरे को भी मार देते तो मेहरबानी करके आप लोग यह मौका मत लईए आप लोग हमारा साथ दीजिए यह आपकी हिफाज़त के लिए हम कर रहे हमारे लिए नहीं कर रहे खुसूसी गुजारिश है आप लोग होटलों में बैटना होटल बंद है तो भी पान के डबे के पास छुपके रहना उसके बाद क्या चल रहा देखने आना हसी मज़ा करना बाईकों में भागना अरे बाई अल्ला से डरो जब अल्ला ताला ही जो है आज पूरे पूरी दुनिया में एक ऐसा माहुल पैदा हुआ मक्का मदिना बंद होने की हालत होगे 14 साल में कभी नहीं हुआ इस तरीके के हालात में अगर तुम लोग इस तरीके के चीज़ें करेंगे आपको कोई चीज हो गए आपके माबाप को होती वालिदेन उसके बाद आपके भाई बहन को होती उसके बाद बच्चों को होती मैं एक और बात बता दे रहो अगर आपके बच्चों को छोटे बच्चों को घर में किसी को हुआ उनको लेके जाके दावा खाने में दाल देते 14 दिन तक आप मिल भी नहीं सकते देख भी नहीं सकते उन मेरबानी करके समझे आप लोग आज पूरी गवर्नमेंट ने पुरा वर्ल परेशान है इत्ते बड़े बड़े वर्ल के लीडर्स बात करें तो कुता काटा भोक रहे या कुछ तो भी पागल होगे कई को बात कर रहे आप लोग के लिए बात कर रहे आज हमारे हिंदुस्तान को बचाना है आज हमारे हिंदुस्तान का सवाल है हिंदुस्तान की अवाम का सवाल है एक सची इमानदारी दिखाने का ये आज हमारे को वक्त आ गया है मैं आपसे अदबन गुजारिश कर रहा हूँ अच्छे काम करिए आपके महले में कोई गरीब के पास खाना नहीं है, उनकी जाके मदद कीजिए, उनको कोई चीज की जरूरत है, किसके पास मास्क नहीं है, मास्क लेके जाके दीजिए, किसके पास साबून नहीं है, हाथ दोने के लिए, साफ रहने के लिए, उनको लेके जाके मदद करिए, ल रमजा में सत्खा करते खैरात करते वो करते भाई आपका जो भी रमजान का भी जो करने का है आपको और या कोई भी दूसरी चीज़ करने का है तो अभी करिये आप आज से शुरू करिये देखो अल्ला ताला को आप किसी और की मदद करे तो ये चीज़ जादा पसंद यहां कि नौजवान बच्चे इधर उधर फिर रहे तमाशा कर रहे मत करिये भई खाउम की इज़त जारी अपनी इज़त जारी ये बहुत जान लेवा बीमारी ये महरबानी करके आपके हाथ जोड़ता हूँ मैं समझ ये मैं तमाम माँ और बहनों से गुजारिश कर रहा हूँ कि अपने बच्चों को अपने वालिदेन अपने बच्चों को अपने कंट्रोल में रखिये बाहर आने खत्ता ही मत दीजे आपको बहुत ही अगर अहम काम है तो बाहर आईए महलों में चबुतरे पे मत ठहरे वे पोलिस वाले ठहरे वे आपकी हिफाज़त के लिए यहां दवाखाने में रात दिन काम कर रहे आईसोलेशन वाट बनाने के लिए आपके लिए पूरी दुनिया परेशान है हजारों लाखों जाना चले गए आज अगर ये चीज अगर जादा हम में पहल गई तो ये बहुत ही खतरनाक चीज़े मेरबानी करके आप लोग समझे इसका हसी मदा खुराने की बात नहीं है अल्ला से दुआ करो कि ये बिमारी से हमको बचाए और सुब मिलके आज हिंदू मुस्लिम तमाम कल्चर के लोग भाई भाई बनके आज हमारे हिंदूस्तान की लिए लेकिन आपकी इफाज़त करना भी मेरा फर्ज है मैं इसलिए हैदराबाद से चलके यहां पर आया यहीं आपके पास हैरों में हेटकॉर्टर में कोई भी प्राबलम है आप लोगों को जरूर देखेंगे कोई परेशानी है यहां पर अफीशियल से हम लोग है आपके के लिए काम करने के लिए तयार है लेकिन हर एक शहरी का फर्ज बनता कि वो अपनी जिमेदारी खुद में भाई याद की नहीं इसको तंखित कर दिये उसको तंखित कर दिये ऐसा मत करिये कोई भी प्राइजस नहीं बढ़ते और वाटसपों में मजाख करना जोक्स दालना शोशल मीडिया में मजाख उड़ाना इस तरीके के महरबानी करके काम मत करिये अरे ऐसा सीरियस इशू है आपके घर में कोई ऐसा हादेशा हो गया तो वो किस तरीके की तकलीफ रहती महरबानी करके आप लोग समझे या जान जोकम में दालके लोग आपके लिए काम कर रहे खुशूसी तोर पे मैं फिर दुबारा मैं नौजवान बच्चों से गुजारिश कर रहो कि मेरबानी करके वो रोडों पे मत आईए मत आईए बाइक राइलिज मत करिये और दुसरे काम मत करिये मेरबानी करिये आपसे रिक्वेस्ट कर रहे आपके हाथ जोड़ के बोल रहे नहीं तो उस पे सीरियस से सीरियस आक्शन लिया जाएंगा पोली स्टेशन में जेल में जाएंगे वहाँ पे मास्क नहीं रहता मट्टी नहीं रहता जेल में कुछ भी ने रहता तुम्हारे माबाप परेशान तुम परेशान मेर को फोन करिये तो भी मैं कहीं भी आने वाला नहीं हूँ मैं मेरबान ही करके आपको बोल रहो कि आप लोग खानून को अपने हाथ में मत लीजिये खानून की मदद कीजिए Log and Order maintain करिये तमान शहरियों की एक दूसरे की मदद करिये अल्ला ताला क्या बोले कि तुम मेरी मिखलुक पर रहम करो मैं तुम पर रहम करो तुम जमीन वालों पर रहम करो मैं तुम पर रहम करो ये वक्त आ गया पैसे से नहीं एक दूसरे की बात से कोई भी चीज से मदद करना भी बहुत बड़ा काम है रमजान में हम लोग इतना बड़ा जो है काम करते हैं आप उसी को ये समझते हुए आज जो है आप रमजान आ गया समझे एक दूसरे की मदद कीजिए हरे कोई खाओम यहां पे कुछ नहीं है ये एंसानियत की बात है हमारे देश की बात है हमारे हिंदुस्तान की बात है मेhربानी करके तमाम लोग साथ दीजिए एक दूसरे से दूर रहेばい गर में भी अगर बात कर रहे तो एक मिटर दूर ठेर के बात करिए महले में किसी से मत मिलिये आप लोग ऐसा सोच रहे होंगे अगर ये disease जादा बढ़ गया तो airborne होता है airborne मतलब ये हवा में भी आ जाता disease तो मेरबानी करके मेरी गुजारिश है कि हमारे patients को यहाँ पर बढ़ने देने का नहीं है जितने भी 30-40 patient तेलंगाना में हैं और 15-10 आएंगे जो भी है उनका इलाज करके ये disease को यहीं पर हम खतम कर देंगे अगर ये आगे चल के बढ़ेंगा ये तमाम लोगों के लिए बहुत ही जो है भयानक चीज़े गलत चीज़े मेरी आप से दुबारा अदबन गुजारिश करता हूँ कि बच्चे बाहर ना निकले कोई खौम यहाँ पर कुछ नहीं है ये इंसानियत की बात है हमारे देश की बात है हमारे हिंदुस्तान की बात है महरबानी करके तमाम लोग साथ दीजिए एक दूसरे से दूर रहिए घर में भी अगर बात कर रहे तो एक मीटर दूर ठेर के बात करिए महले में किसी से मच मिलिए आप लोग ऐसा सोच रहोंगे अगर ये डिसीज जादा बढ़ गया तो एरबॉन होता है ये डिसीज को यहीं पर हम खतम कर देंगे अगर ये आगे चलके बढ़ेंगा ये तमाम लोगों के लिए बहुत ही जो है भयानक चीज़े गलत चीज़े मेरी आप से दुबारा आदबन गुजारिश करता हूँ कि बच्चे बाहर ना निकले माबाप जो है सकती बढ़ते बच्चों के उपर और बच्चों को बाहर निकलने ना दे और कुछ दिनों का सवाल है अल्ला चाहे तो इंशालला सारे चीज़ां ठीक हो जाएंगे और हमारे जो गवर्मेंट अफिशल से रात दिन बिचारे फैमिलिस को छोड़के घर को नहीं जाके एक फोन पे सुभा शाम अपने लिए काम कर रहे हैं आप उनका साथ दीजिए अगर वो लोग भी चले गए तो बहुत ही जो है भायानक हालत हो जाएंगे मेरमानी करके और लोग बाहर निकलेंगे कली सीयम साब बोले शूट एट साइट आउडर निकाल दे तो किसके लिए भई आपकी हिफाज़त के लिए बोल रहे हम लोग आप लोग समझ यह बात शूट एट साइट आउडर का मतलब आपकी हिफाज़त के लिए बोल रहे है तो मेर्बानी करके आपकी हिफाज़त करना हमारा फर्ज है जो हुकूमत के जो भी अहकाम जारी किये गए हैं उस पे अमल करिए मेर्बानी करके ठीक है असलाम वाले कि